ओम शांती 30 दिसंबर 2020 आज की मुलिक का सार धारना के लिए सार वर्दान और स्लोकन मीठे बच्चे सत बाप द्वारा संगम पर तुमें सत्य का वर्दान मिलता है इसलिए तुम कभी भी जूट नहीं बोल सकते हो धारना के लिए मुख्य सार किसी भी बात में संशे बुद्धी बन पढ़ाई नहीं छोड़नी है पहले तो पावन बनने के लिए एक बाप को याद करना है दूसरी बातों में नहीं जाना है शरीर पर नजर जाने से विगन आते हैं इसलिए भृकुटी में देखना है आत्मा समझ आत्मा से बात करनी है आत्म अभिमानी बनना है निडर बन कर सेवा करनी है वर्दान दृड संकल्प द्वारा कमजोरियों रूपी कल युगी परवत को समात करने वाले समर्थी स्वरूभव दिल शिकस्त होना किसी भी संसकार वा प्रस्तिती के वशी भूत होना व्यक्ति वा वेभवों की तरफ आकर्शित होना इन सब कमजोरियों रूपी कल युगी परवत को दिल संकल्प की अंगली देखकर सदाकाल के लिए समात करो अर्थात विजई बनो विजई हमारे गले का माला है हार है सदा इस समर्थी से समर्थी स्वरूभव बनो यही स्ने का रिटर क्योंकि बाबा आप से प्यार करते हैं यह बन कर दिखाना है जैसे साकार बाब ने सित्ती का स्तंब बन कर दिखाया ऐसे पालो पादर कर सर्व गुनों के स्तंब बनो आग का स्लोगन साधन सेवां के लिए है आराम पसंद बनने के लिए नहीं ओम शाना